Hi guys, welcome to the pepcoding. आज हम करने जा रहे हैं मेजॉरिटी Element General. तो इस क्वेश्चन में हमें एक एरे गिवन है जिसका साइज़ एन है और एक एलिमेंट गिवन है के। हमारे एरे में कुछ एलिमेंट्स एन एलिमेंट्स हैं। हमें क्या करना है, हमें उन एलिमेंट्स को एरे लिस्ट में भर के देना है, क्योंकि हम CPP कर रहे हैं तो हम हमें वेक्टर में भर के देना है। क्या जो elements n by k times से ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है, more than n by k times. तो हमें दो चीज़ें, एक एन दे रखा है यानी कि साइज़ और एक के दे रखा है, ठीक है। एन बाय के टाइम्स से ज़्यादा आ रहे हों अगर एलिमेंट्स हमारे एरे में तो हमें उनको वेक्टर में भर के देना है और वो जो एलिमेंट्स होंगे वो सॉर्टेड होने चाहिए, ठीक है, सॉर्टेड ऑर्डर में हमें भेजना है। तो देखते हैं, अब जैसे यहाँ पे हमारे पास है, यहाँ पे थ्री कितने टाइम्स आ रहा है, थ्री आ रहा है one two three, three times. One कितने टाइम्स आ रहा है, वन एंड टू, टू कितने टाइम्स आ रहा है, वन टू थ्री। हमारे पास तीन ही एलिमेंट है इसमें, वन टू एंड थ्री, और वही रिपीट हो रहे हैं, ये उनके काउंट्स हैं, ठीक है। अब हमारे पास एन और के है, तो एन हमारा है एट, के हमारा है फोर, यानी कि नंबर ऑफ टाइम्स क्या हुआ एट बाय फोर यानी कि टू। तो जिसकी भी फ्रिक्वेंसी हमारे एलिमेंट में ग्रेटर देन टू होगी, हमें उन सबको वेक्टर में भर के शॉर्ट करके लाना है। तो यहाँ पे हमें कौन कौन सी मिलती है, एक ये और एक ये, यानी कि एक थ्री और एक टू, टू और थ्री वेक्टर में भर के लाना है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। अब हम इसे करेंगे कैसे, हमें क्या करना है, हर एक एलिमेंट की फ्रिक्वेंसी निकालनी है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम यूज़ करेंगे अनऑर्डर्ड मैप। अनऑर्डर्ड मैप में क्या होगा, unordered map int of int type, int of int type. ये क्या सेव करेगी, फर्स्ट वैल्यू, ये क्या करेगी, सेकंड वैल्यू, ठीक है। अब ये फर्स्ट वैल्यू क्या शो करता है, ये शो करता है हमारे एलिमेंट को। और यहाँ पे ये जो सेकंड वैल्यू होगी वो शो करेगी ये एलिमेंट कितनी बार आया है, नंबर ऑफ टाइम्स, यानी कि हम कह सकते हैं फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी बताएगा उस एलिमेंट की। तो हम अनऑर्डर्ड मैप यूज़ करेंगे इसमें। अब एक ले लेते हैं हम साइज इक्वल टू टेन, एक एरे जिसमें कुछ एलिमेंट कुछ इस तरीके से हो, one two three three two one five four four, कितने एलिमेंट हुए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, ठीक है, दस एलिमेंट हो गए। एक के वैल्यू ले लेते हैं, के है हमारा फाइव ले लेते हैं। अब इसका मतलब क्या है, साइज़ हमारा टेन है, यानी कि एन हमारा टेन है, के हमारा फाइव है। तो फ्रिक्वेंसी कितनी होनी चाहिए, किससे ज़्यादा, टेन बाय फाइव यानी कि टू से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपने एरे पे आइट्रेशन लगाएंगे। पहले इस जगह पे हम इस जगह पे लगाया, तो थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ठीक है। इस जगह पे आए, फर्स्ट, फर्स्ट एलिमेंट हम अपने हैश, अनऑर्डर्ड मैप में देखेंगे कि हमारे पास ये एलिमेंट है कि नहीं। अगर नहीं है तो हम इसे डालेंगे इसमें अपने मैप में। ये हमारा फर्स्ट होगा जो कि एलिमेंट दिखाएगा, और इसके अपोजिट जो सेकंड वैल्यू होगी उसकी फ्रिक्वेंसी स्टार्ट वन से होगी, ठीक है। अब, अब हम जाते हैं अगली वैल्यू पे, यानी कि टू। टू भी हमारे मैप में नहीं है, उसे भी हम मैप में डालेंगे। उसके अपोजिट उसकी फ्रिक्वेंसी जो कि अभी वन है, एक ही टाइम आया है। अब थर्ड एलिमेंट में गए, थर्ड भी नहीं है, थर्ड को डाला, उसके अपोजिट उसकी फ्रिक्वेंसी। तो ये क्या है, ये हमारा एलिमेंट है, ये हमारी उस एलिमेंट की फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। अब थ्री से next element, next element three. अब हम देखेंगे हमारे पास थ्री पहले से ही है, तो अब क्या करेंगे, क्योंकि हमारे पास पहले से ही है एक फ्रीक्वेंसी के साथ, हम इसे इसकी फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज कर देंगे बाय वन से, यानी कि अब इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी टू। क्या करेंगे, अगर हमारे पास दोबारा एलिमेंट मिल जाता है तो जितनी भी उसकी प्रीवियस फ्रीक्वेंसी होगी उसमें प्लस वन कर देंगे, ठीक है। अब हम आए सेकंड पे, दोबारा हमें टू मिला, टू हमारे पास पहले मैप में पड़ा है, ठीक है। अब इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, वन। हमारे पास सेकंड टाइम आया है, जितनी फ्रीक्वेंसी है उससे प्लस वन कर देंगे तो आया हमारा टू, टू की फ्रीक्वेंसी टू हो गई। अब टू आता है वन पे, यहाँ पे, यहाँ पे हमें मिलता है अगेन वन, फ्रीक्वेंसी एक बढ़ गई। अब आता है फाइव पे, फाइव हमारे पास अभी अनऑर्डर्ड मैप में है नहीं, इसका मतलब हमें फाइव को पुट कराना पड़ेगा, इंसर्ट कराना पड़ेगा। इंसर्ट कराएंगे, इसके अपोजिट वैल्यू क्या होगी, फ्रीक्वेंसी इसकी वन। अब, अब ये जाएगा नेक्स्ट एलिमेंट यानी कि फोर पे, ये हम एरे पे ट्रेवर्सल कर रहे हैं, फोर भी नहीं है, फोर भी डाला, अपोजिट उसके वन फ्रीक्वेंसी। अब अगेन नेक्स्ट वैल्यू फोर, इस बार देखा मैप में पहले से ही फोर पड़ा है, उसकी प्रीवियस फ्रीक्वेंसी क्या थी वन। अब उसे अपडेट कर देंगे प्लस वन करके, यानी कि टू, जितनी भी फ्रीक्वेंसी थी उसमें प्लस वन।
अब फिर नेक्स्ट वैल्यू दोबारा फोर, फोर दोबारा हम देखेंगे हमारे मैप में है, हाँ है, इसका मतलब उसकी फ्रीक्वेंसी जितनी भी थी ना उसमें प्लस वन कर दो, यानी कि थ्री। अब यहाँ हमारा एलिमेंट ख़त्म हो गया। हमने सभी एलिमेंट्स को अपने अनऑर्डर्ड मैप में डाला और उसके अपोजिट उसकी फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे हम देखते हैं दो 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 यानी कि छः, एक सात, सात तीन दस, यानी कि दस एलिमेंट है हमारे पास, जिसमें से वन टू थ्री की फ्रीक्वेंसी टू है, फोर की फ्रीक्वेंसी थ्री है और वन फाइव की फ्रीक्वेंसी वन है। अब हमें किस किस को अपने वेक्टर में डालना है जिसकी फ्रीक्वेंसी दो से ज़्यादा है, तो यहाँ पे दो से ज़्यादा सिर्फ फोर की है, ठीक है, यानी कि हमारे वेक्टर में सिर्फ फोर आएगा। अब मान लेते हैं यहाँ पे एक और वन होता, इसका मतलब क्या है, दोबारा चेक करेगा अगर यहाँ पे वन है तो हमारा ऑर्डर मैप में है वन, फ्रीक्वेंसी कितनी थी दो, अब इसकी तीन हो गई। अब हमें एक और एलिमेंट मिल गया। अब एलिमेंट क्या है, एक वन है और एक फोर है। ये कुछ इस तरीके से भी मिल सकता है हमें, फोर पहले वन बाद में, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसे शॉर्ट में देना है। तो हम लास्ट में जो भी हमारा आंसर आएगा वेक्टर में उसे हम शॉर्ट कर देंगे, उसे हम शॉर्ट कर देंगे, हमारी वैल्यू वन फोर ये हम रिटर्न, ये हम आंसर में दे देंगे। तो हम अनऑर्डर्ड मैप यूज़ करेंगे किस लिए, क्योंकि हमें सभी एलिमेंट्स की फ्रीक्वेंसी जाननी थी और अनऑर्डर्ड मैप में सभी एलिमेंट्स को डालेंगे। यहाँ ये एलिमेंट्स यूनिक और इनकी फ्रीक्वेंसीज। तो अब इसे कोड करते हैं। हमें क्या चाहिए, एक unordered map, unordered map int of int type, int versus int, first int जो फर्स्ट वैल्यू को रखेगा यानी कि एलिमेंट को, सेकंड फ्रीक्वेंसी को, इसका नाम दे देते हैं यू एम। अब क्या करना है, आइट्रेशन लगाते हैं, for int i equal to zero, i is less than array dot size i plus plus. अब हमारी फर्स्ट वैल्यू क्या होगी, फर्स्ट वैल्यू तो हमारी एफ वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू होगी एरे एट आई जो कि यूनिक हमारे अनऑर्डर्ड मैप में जाएगी। अब हम चेक करेंगे क्या हमारे पास यानी हमारे अनऑर्डर्ड मैप में वो फर्स्ट वैल्यू है। उसके लिए ये कंडीशन होती है कि U M dot find equal to equal to U M dot end.
अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, इसका मतलब हमारे मैप में वो वैल्यू नहीं है, यानी कि एफ वैल्यू उसमें नहीं है। अब नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम उसकी की बनाएंगे, यानी कि एफ वेल फर्स्ट वैल्यू पे वन डाल देंगे। जैसा कि अगर हमारे पास एलिमेंट नहीं होता तो उसकी फ्रीक्वेंसी वन से स्टार्ट करते, तो हम वही कर रहे हैं। अब अगर वो मिल जाता है, अगर हमारे मैप में पड़ा रहता है, अगर ये ट्रू है तो हमारे पास अनऑर्डर्ड मैप में वैल्यू नहीं है, वैल्यू इज़ नॉट अवेलेबल, तो हम उसमें वैल्यू डाल रहे हैं। अगर फॉल्स हुआ, फॉल्स हुआ तो वैल्यू है हमारे पास, अपडेट करेंगे किसको, अपडेट करेंगे उसके सेकंड वैल्यू की, सेकंड वैल्यू जो भी थी फ्रीक्वेंसी, हम फ्रीक्वेंसी ले रहे हैं उससे अपडेट करेंगे। ये है second value, update second value. Second value कहाँ मिलेगी हमारे, हमारे अनऑर्डर्ड मैप के फर्स्ट वैल्यू के अपोजिट जो भी पड़ी होगी उसमें हम प्लस वन कर देंगे, तो ये हमारी फ्रीक्वेंसी दे देगी हर एक एलिमेंट की। अब हमें क्या करना है, अपने अनऑर्डर्ड मैप में ट्रेवर्स करना है। तो अनऑर्डर्ड मैप में ट्रेवर्स करने के लिए ऑटो, ए वेरिएबल और अनऑर्डर्ड मैप, ये इसका सिंटैक्स अनऑर्डर्ड मैप में ट्रेवर्स करने के लिए। अब इसमें हमारे पास दो चीज़ें हैं, एक इंट और दूसरा इंट। इसमें पहला इंट जो है वो डॉट फर्स्ट को शो करता है, दूसरा इंट डॉट सेकंड को। ये ए इन दोनों को निकाल के लाएगा हमारे अनऑर्डर्ड मैप से एक साथ। इसका मतलब value is equal to A dot second, क्योंकि हमें देखनी है frequency, frequency N by K से बड़ी होनी चाहिए, तो ये हमें फ्रीक्वेंसी ला देगा वैल्यू, वैल्यू में। अब हम चेक करेंगे अगर हमारा वैल्यू ग्रेटर देन है एन डिवाइड बाय के से, क्योंकि हमें एन और के तो गिवन ही है। एन क्या है, एन यहाँ निकाल लेते हैं, int n equal to array dot size, N तो साइज था तो साइज रख लिया। अगर ग्रेटर देन है इसका मतलब क्या है, हमें अपने आंसर में उस एलिमेंट को डालना है। ए डॉट सेकेंड तो उस एलिमेंट के फ्रीक्वेंसी को देख रहा था, अगर उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो उसके एलिमेंट को यानी कि ए डॉट फर्स्ट को डालना है। इससे हमारे आंसर में वो वैल्यू चली गई जो जिसकी फ्रीक्वेंसी एन बाई के से ज़्यादा है। अब बस हमें शॉर्ट करना था, answer dot begin comma answer dot end, vector को शॉर्ट करने का फंक्शन शॉर्ट बिगिन से एंड तक का शॉर्ट कर देगा। तो सिंपल सा कोड रन करते हैं इसे। यहाँ पे कुछ गलती हो गई, देखते हैं क्या गलती हुई है।
यहाँ पे गलती ये ये हमारे पास रिजल्ट है और मैंने आंसर लिख दिया, तो आंसर लिख देते हैं यहाँ पे। अब रन करते हैं इसे, तो चल गया। इसे सबमिट करते हैं तो हमारे सारे टेस्ट केसेस पास हो गए। ये क्वेश्चन बेसिकली हर एलिमेंट की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, तो फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए अनऑर्डर्ड मैप हमने यूज़ किया। होप आपको समझ आया होगा कैसे इसकी फ्रीक्वेंसीज अपडेट हो रही हैं। अगर हमें वैल्यू मिलती है, अगर हमें वैल्यू मिलती है इसका मतलब उसकी जो भी फ्रीक्वेंसी होगी उस पर प्लस वन कर देंगे। यू एम एफ वैल क्या कहता है कि यू एम की फर्स्ट वैल्यू के अपोजिट वन रख दो। यहाँ पे यू एम के फर्स्ट वैल्यू के अपोजिट अगर वो पहले से ही है तो जो भी है प्लस इक्वल टू वन करा दिया, यानी कि जो भी वैल्यू आएगी उसमें प्लस वन हो जाएगा। तो होप आपको समझ आया होगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Thank you.